Hello everyone and welcome back to my channel तो स्वागत करता हूँ आपका फिर से एक नए वीडियो में तो आज की वीडियो एक TVR वीडियो है जो बुक मैं पढ़ने वाला हूँ TVR का मतला होता है To Be Read यानि आप जो बुक पढ़ रहे हैं उसके बारे में कुछ बताते हैं इस वीडियो में तो आज इस वीडियो में मैं आपको उन बुक के बारे में बताने वाला हूँ जो मैं जन्वरी महीने में पढ़ने वाला हूँ और ये एक TVR वीडियो है हाला कि इससे पहले में जन्वरी वुक हॉल वीडियो बनाया हुआ है तो आप देख लीजेगा सेम टू सेम वही बुक है लेकिन दो बुक अलग से इंक्लूट की गई हुई है इस वीडियो में तो आप बने रखिए इस वीडियो के लास्टक और जानिये के वो बुक कौन सी है और सारी की सारी जो मेरी TVR में इंक्लूट बुक है वो सारी की सारी इस वीडियो में आपको बताऊंगा ठीक है तो जो पहले बुख है वो है ईशोप निशद बाई स्वामी राम स्वामी राम की लिखी हुई ईशोप निशद एक बहुत ही अच्छी बुख है जो स्पिरिश्यालिटी से रिलेटेड बुख है और इसमें कुछ लाइने हैं जो मैं पढ़का बताऊंगा एक स्वार्ट उपनिशदों में से ईशोप निशद की गर्ना सर्वरहतम होती है यह इस बात का प्रमाण है कि इस उपनिशद में प्राचीन रिशियों, मुनियों तथा ज्ञान, बैराग्य, शक्ति, सिद्धी और अताह अनुभूतियों का निचोड है ऐसे दिव्विग्रंथ में अपने अनुभवों का मिश्रण करके हिमालय के सिद्ध योगी स्वामी रा इसके लिए जिग्यासू, सादक, सदा उनके आभारी रहेंगे ये स्वामी रामद्वारा लिखी एक बहुत ही अच्छी बुक है जो इशोपनिशद पर आधारित है इशोपनिशद हमारे एक स्वाट उपनिशदों में से एक उपनिशद माना जाता है जो बुक में इस मही पढ़ने वाला हूं तो सेकंड बुक जो है वो है प्राणायाम से रिलेटिड प्राणायाम रहस्य अश्टांग योग शटकर्म बंद हस्त मुद्रा सूरी नमस्कार एबं कुंडलिनी जागरन सहित ये लिखी है योगाचारे मिठन लालने इसमें लिखा हुआ है माना शरी रोगी बन जाती है प्राणायाम द्वारास्वास प्रस्वास की क्रियाओं को नियमित एवं नेंत्रत किया जा सकता है इसके अतिरित इन क्रियाओं का निरंतर अभ्यास करते हुए सादक कुंडलिनी शक्ति को जागरत कर ईश्वर की अनुभूती प्राप्त कर सकता है शरी ओपर और उठने लगती है और दिव्य प्रकाश का अनुभव होने लगता है किसी साधक को यहakah सिद्धी कम समय में मिलती है तो किसी को अधिक समय में प्राप्त होती है प्रस्तुत पुष्टक में प्राणायाम से संबंधित विविन्य पहलू उका का विस्तार पूर्वक बल पतली सी बुक जैसा मनुश्य सोचता है बाद जेम्स एलन संजना चदरवेदी ने इसका हंदी अनुगात किया हुआ है इसमें लिखा हुआ है जेम्स एलन द्वारा लिखी है सर्विस्रेश्ट पुस्तक एक क्लासिक सेल्फ एल्फ बुक के रूप में जानी जाती है जेम्स सेल्फ एलन का जन्म 1864 में लियस्टर इंग्लेंड में हुआ अपनी पहली किताब फ्रॉम प्रवर्टी टू पावर पूरी करने के बाद इंट्रूम पूल में रहने चले गए जेम्स एलन जहां उन्होंने अपनी अमर कृती जैसा मनुष्य सोचता है as a man think it लिखी जो उनक तकाशित हुई और इसे सेल्फ एल्फ किताबों की क्लासिक माना जाता है इस पुस्तक को जेम्स एलन की पत्नी लिडी ने तकाशित करवाया जेम्स एलन ने काफी छोटा सा जीवन यानि नौ साल की अपने कारेकाल में ही बहुत सारी रशनाय पूरी की और 1912 में 48 साल की उन वाली बुक और कहें तो एक ओटोवायग्रफीकल बुक भी है और ये है और एक योगी की आत्मकथा वाय परमहंस योगानंद परमहंस योगानंद द्वारा लिखी उनकी जीविनी या ओटोवायग्रफी वाली ये बुक है इसमें वीटास जॉब इस्टीब जॉब और परमहंस योगानंद के जीवन चरत्रों को जागर करती है इस पुस्तक को अपनी पहनी ये वं अंदर तक भेदने वाली एवं निर्देशा युक्त शिक्षाओं के लिए सदेव सम्मान के साथ याद किया जाता है एक अध्भुद भारतिय रहस्वार और आध्यात्मिकता से युक्त यह आत्मिकता आपको एक ऐसी अवश्वश्निय यात्रा पर ले जाएगी जो जीव में रखने योग है तो यह है परमहनस योगानंद द्वारा उनकी जीविनी उनकी द्वारा लिखी गई एक बहुत ही अच्छी पुस्तरक एक योगी की आत्मकता जिसे बहुत बड़ी बड़ी दिख गिजो ने पढ़ा है और मैं भी बढ़ने वाला हूं तो नेक्स्ट संग्राम सिंदु गाथा प्रथम खंड अर्थला और ये लिखी है विवेक कुमार ने जंबुद्विक की सबसे बड़ी रणगा था देवासुर संग्राम का प्रथम चरण मिटी से घड़े बनाने वाले मनुष्य ने हजारों वर्षों में अपना भौतिक ज्यान बढ़ा के सदगुण और दुर्गुणों से योगों में उनके विवहार को संचाल करनी की शक्ती होती है यह गाथा किसी एक विशिष्ट नायक की नहीं अपितु सव्यता संस्कृति समाज देशकाल ननमाण तथा प्रलय को समेटने वाले संपून योग की है इस योग में जिसमें देव दानब असोर दैत्य जातियां अपने वर्चश्व पर थी यह वह योग है जब देवास्त्रों और ब्रह्मास्त्रों की धमक से धर्ती कमपायमात होती थी शक्ती प्रदशन भोगों और अपकरणों को बढ़ाने नई संसाधनों परिदिकार था सर्वोच पाने की युदीब को कई बार देवास्त्रों संग्राम की और धकेला परन्तु इस बार सिंदू संग्राम की बारी थी यह अति विनाशकारी महा संग्राम जो देवासुर दस देवास्त्रों संग्रामों में से अधिक विश्व विद्वन शकारी था संग्राम सिंदू गाथा का यह खंड देव दानव असोर अन जातियों के इतिहास के साथ देवों के अलोकिक शक्ति एवं देव शक्ति का मूल आधार को उधगटित करता है तो ये है सिंदु संग्राम गाथा प्रथम खंड अर्थला ठेक है तो बढ़ते हैं नेक्स्ट बुक पर नेक्स्ट बुक है एक दूसरी फिक्षनल बुक वो है हडपा रक्तधारा का श्राप जो बिनीद वाचवाई ने लिखी हुई है तो हडपा ट्रोलोजी की ये पहली बुक है इसमें बहुत सारी चीज़े लिखी हुई है जो आपको मतलब हर एक कालखंड से जुड़ी हुई है मैंने ये वो कुछ पेज़ेस पड़ भी ली है और जैसे इसमें लखा हुआ है 2017 दिल्ली बिद्धुत मिरत प्रियप पूर्वज उसे बनारस बुलाती है देव राक्षासमट के ब्रद ब्राम्हड मुखिया एक भीशन रहस चिपाए हुए है उनके वंश पर एक प्राचीन श्राप है जो समस्त माना जाधी को अंत की ओर ले जा रहा है 2017 इसापूर भडपा शक्तिशाली नदी सरस्वत्ती किनारे बसा हडपा एक शांदार नगर है यह व्यात्व छल तांत्रे कनुष्ठान रक्त्यम शंगर्ष का अंधिहारा खुद इसके आखरी देपता को भयानक बदला लेने पर मज़ूर करता है गोरव पूर्ण सभ्यता का पतन का कारण बनेगा 2017 पैरिस विश्व का सबसे ताकतवर संस्तान वोकलाया हुआ है यूरोप के खूंकार सर्गना ने पैरिस में एक रहस्मई व्यक्ति से मुलाकात की एक निर्मम हत्यारा ट्रेन में सवार हो हुगा क्यूंकि रोम को अपने सबसे भायनक डर का सच होन किताब में और प्राचिन श्राप क्या है और आखरी देवता कोन है विशाल सिंदू घाटी के पतन के पीछे यसी कौन सी वीशन रहस्य चपा हुआ है पढ़िए और कपटवा हिंसा देव और दानवों प्यार और महत्पकांग्शा की रोमांचक सफर पर नकल चलिए तो य हैरी बॉटर और रहस्मय तैखाना बाई जेके रॉलिंग जेके रॉलिंग लिकी हुई बहुत ही अच्छी वुक जब से हैरी बॉटर गर्मी की चुट्टियों में घर लोटा था तभी से उसके अंकल आंटी उससे बहुत घटिया और बुरा वेवार कर रहे थे वह एक बा हैरी को होगवर्ट में अपने दूसरे साल में बहुत से रोमांचा अनुभव होते हैं जिनमें कार कोड़ाने से लेके क्विटेज के खेल में पहलवान से जान बचाने तक की घटना शामिल ने परन्तु आतंक का असली माहुल तब शुरू होता है जब रहस्में तैकाना ख खुलता है और होगवर्ट के विध्यारती के बाद एक बेजान होने लगते हैं टेकाने को कौन खोल रहा है कहीं यह ड्रेको मेर्फाय तो नहीं जिसके पिता शैतानी शेंशार लॉर्ड वाल्डमोड के खास सही होगी थे या फिर कहीं यह वह विध्यारती तो नहीं जिस पर होगवर्च में सबसे ज़्यादा शक किया जाता है यानि खुद हैरी पॉर्टर नियुरेक्ट टाइम वेस्ट सेलर हैरी पॉर्टर और पारस पत्थर तो यह बुक है जो जन्वरी महीने में हैरी पॉर्टर सीर्स की दूसरी बुक मैं पढ़ने वाला हूं बढ़ते हैं न श्वेताम गंगवार द्वारा लिखी हुई एक बहुत अच्छी बुक बहुत अच्छी सेल्फल बुक जो आपको पढ़नी ही चाहिए 2022 में श्वेताम गंगवार यह पेशिवर प्रॉब्लम सॉल्वर है और अपने काम में सर्विशेष्ट हैं पेछले पांस सालों में कुछ खास सिद्धानतों और नजरियों की जरूरत होती है और जिंदगी जीने के लिए कुछ बेहत जरूरी कोर्स भी होते हैं पर जरा सावधान गंगवार आपके जजबातों को कता ही नहीं बक्षते सीधे सपार्ट इसपष्ट बात करने वाली कोई भी तरह की फालतु ना खाएं क्या समाज असल में एहमक है जो लोग को अच्छे और बुरे के तौर पर बांट कर देखते हैं कैसे खुशी की तलास हमें भटका देती है कैसे किसी की अस्विकृती पाने और स्विकृत होने की एक्षा हमारी खासियत को मार देती है क्या है सोचल मीडिया इंफ साथ गुजर चुकी हैं गुजर रही हैं गुजर सकती हैं तो आसानी में यह तरो ताजा करने वाली बहुत ही अच्छी बुक है जो आपको लाइफ के कड़वे सच बताएगी और आपको लाइफ के कड़वे सचों को जानना ही चाहिए तो यह है लाइफ के कड़वे सच ब बढ़ते हैं next book पर next book ही self-help book है वो है सन्यासी की तरह सोचें अपने मस्तिश्क को शान्ती और उद्देश पाने ही तू प्रिसिक्षत करें by जेशेटी जेशेटी की लिखी हुई बहुत ही खास और उंदा book जब आप सन्यासी की तरह सोचेंगे तो आप समझ पाएंगे की अपना उद्देश्य कैसे सोचें नकरत्मक्ता से कैसे उबरें अधिक विचार करने की आदत को कैसे रोकें तुलना प्रेम को कैसे समाप्त कर देती है अप बहुत कुछ बुद्धिमता को प्रसांगिक और सरवसुलब बनाने बाली यह जेशेटी की सबसे बड़ी शक्ती है यह किताब उनकी यह गहराई और विवहारिक पुस्तक दिल को छू जाती है हमें विश्वास है कि यह पुस्तक से बहुत से लोग नई आदत अभ्यास और बुद्धिमता सीखेंगे जिनकी मदद से वे अपना मन चाहा जीवन वास्तविकता में जीव पाते हैं तो यह है सन्यासी की तरह सुचें वाई जेशेटी यह बहुत ही उन्दा सेल्फ एल्फ बुक तो बढ़ते हैं नेक्स्ट बुक पर नेक्स्ट बुक है इस्पिरुच यह सद्गुरुदार लिखी एक बहुत ही अच्छी बुक है बहुत ही इस्पिरिच्वल बुक है एक आध्यात्मिकता से जुनी कोई बुक है और आपको यह बुक बहुत ही अच्छी लगने वाली है मैंने इसके कुछ पेजेस पड़े थे और मुझे इसमें कुछ फणी फ करशकता नहीं है क्योंकि जीवन शणक है यह एक बुलबुले की तरह है यह आपकी मिरत्यू बहुत लंबे समय तक है और आपका जीवन बहुत कम समय तक विश्व के अधिकतर संस्कृतियों में मिरत्यू पर चर्चा को बहुत ही अशुब माना जाता है लोग इसके बारे म बात करने से बचते हैं लेकिन अगर मिरत्यू बिनाशक ना होकर जीवन के एक एहम पहलू के रूप में हमारे सामने भरपूर आद्यात्मित्ता और संभावनाव को लेकर खड़ी हो जाए तो और यदि मिरत्यू से जोड़ी हमारी सभी माननिताइं गलत सावित हो जाएं तो पहली बार कोई मिरत्यू के बारे में ठीक यही बात कर रहा है इस अनूटी पुस्तक में सद्गुरू मिरत्यू के अंकहे अंजाने पहलूओं पर चर्चा करते हैं और आंत्रिक अनुगवों से इसके कई रहसों को जागर करते हैं विवारे के इस तर पर अपनी रिष्टी सांजा करते हुए बहें बताते कैसे ऑक अच्छी म्रत्यू के लिए तैयारी कर सकते हैं एक मरत्य इंसान के लिए हम सबसे अच्छी चीज क्या कर सकते हैं और मृत्यू के बार मृत्क की आंगे की यात्रा को कैसे सुकद और उसके लिए हम क्या-क्या अच्छा कर सकते हैं चाहे कोई आस्तिक हो नास्तिक हो भक्तो ग्यानी हो कोई सादक हो या गोगी हो यह पुस्ताकुन सभी के लिए जो एक दन मरेंगे तो ये है बहुत ही अच्छी बुक मिलत्यू बाई सद्गुरू बढ़ते हैं नेक्स्ट बुक पर नेक्स्ट बुक भी spiritual बुक है और हर तरह की self-help बुक और हर तरह की बुकों में सर्वस्रेष्ट माने जाने वाली बुक है और वो बुक है शेमत भगवत गीता समग्र संसार क ब्रह्मान्ड का ज्यान इस बुक में समाया हुआ है अगर आपने ये बुक बहुत ही अच्छी से पढ़ ली और इसे समझ लिया तो आप समझ लीजिए कि आपको सब कुछ प्राप्त हो जाएगा आप कभी अपने आपसे समात से देश से या प्रत्वी से या फिर संसार की क वेदान्त स्वामी प्रभुपाद द्वारा संकलित अंतरराष्ट्रिय बेस्ट सेलर वर्ल्ड वाइड वेस्ट सेलिंग बुक जो बहुत ही लंबे समय से हमेशा बेस्ट सेलिंग सूची में बनी रहती है जो सबसे जाड़ अबिक्ती है शीमत भगवत गीता विश्व बर् के आत्म साक्षक्कार के विज्ञान के मारुदर्शक का अचूक कारे करते हुए मनुष्य के स्वभाविक और उनके परिवेशी और अंतरंगित्वता श्री भगवान श्री कृष्ण के साथ उनके संबंद को अधगाड़त करने में इसकी तुलना कोई और अन्यगरंथ नह और वे भगवान श्री कृष्ण से चली आ रही आवांचित्य गुरु शिश्य परंपरा का प्रतिनिदत्व करते हैं इसे प्रकार गीता के अन्य संस्करणों के विप्रीत वे भगवान श्री कृष्ण के गंभीर संदेश को यथा सुरू प्रस्तुत भी करते हैं किसी प्र सरवार्थ साम्यक संदेश में प्रवोदत एवं प्रकाशत करने की संकल्पना है ये है श्रीमत भगवद गीता श्रीक भगवान श्री कृष्णी जी द्वारा अपने उपदेशों और महत्वपूर्पूर सिधानतों का वर्णन उनके घनिष्ट मित्र अर्जुन के सामने की क तो यह रही टोटल 11 बुक जो मैं इस जन्वरी महीने में खत्म करूँगा जन्वरी महीने के कुछ दिन और जादा बढ़ सकते हैं शायद फरवरी भी लग सकता है तो यह पूरी पूरी 11 बुक मैं इस महीने पढ़ने वाला हूँ और प्रतेख बुक का आपको रिव्यू मि को बहुत अछी बिटियो बनाके रहें गाणा गबार कर दोड़े हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, वीडियो के अंतर तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आपका दिन शोबो, साथ ही आप बहुत सारी रीडिंग करते रहें, बहुत सारी बुक पढ़ते रहें, स्वास रहिए, खुश रहिए, और बहुत सा के लिए, तिल दन बाई